नमस्ते, मैं हूं dr Riya Ballikar, haematologist and Heamto-Oncologist. Haematology medicine का ऐसा ब्रांच है जिसमें रक्त संबंधित जो जो बीमारियां होती हैं इंक्लूडिंग ब्लड कैंसर्स, इनका अध्ययन होता है और इनका ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं। ब्लड की बीमारियां आजकल बहुत बढ़ रही हैं। ब्लड कैंसर्स के बारे में आपने सुना ही रहेगा, दिन ब दिन ब्लड कैंसर्स का इंसिडेंस बढ़ रहा है। बट प्रॉब्लम ये है कि ब्लड संबंधित बीमारियों का नॉलेज बहुत कम अवेलेबल है। इसी हेतु को ध्यान में रखते हुए हमने ये हमारा यूट्यूब चैनल चालू किया है, जिसके द्वारा हम लोगों तक ब्लड की जो जो बीमारियां रहती हैं और ब्लड कैंसर्स जो रहते हैं इसके बारे में नॉलेज पहुंचा सकें। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे प्रेस कीजिए। मेरे बारे में थोड़ा मैं आपको बताती हूँ। मैंने एमबीबीएस के बाद मेरा MD medicine KEM hospital Mumbai से किया। उसके बाद मैंने डीएम मतलब super specialisation haematology medical college Calcutta से किया और फिर डीएनबी सीएमसी वेलोर से किया है। पिछले साढ़े आठ सालों से मैं हीमेटोलॉजी का प्रैक्टिस कर रही हूँ। तो हीमेटोलॉजी जैसे हमने देखा, रक्त और रक्त से संबंधित सभी बीमारियाँ इसमें आती हैं। तो हमारे ब्लड में बेसिकली तीन टाइप के ब्लड सेल्स रहते हैं, red blood cells, white blood cells और प्लेटलेट्स। इसके साथ हमारे ब्लड में क्लॉटिंग फैक्टर्स भी रहते हैं। तो इनसे संबंधित अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे खून का कमी होना, सिकल सेल का बीमारी, थैलेसीमिया, प्लेटलेट्स का कमी होना, ब्लीडिंग का प्रॉब्लम, दूसरे साइड पे क्लॉटिंग का प्रॉब्लम, ये सब एक हीमेटोलॉजिस्ट देखते हैं। उसके साथ ही हम ब्लड कैंसर्स देखते हैं। जैसे ब्लड कैंसर्स में अभी क्या-क्या आएगा, ल्यूकीमिया आएगा, लिम्फोमा आएगा और मल्टीपल माइलोमा नाम का एक ब्लड कैंसर भी इसमें शामिल है। एक ब्लड कैंसर जो स्पेशलिस्ट रहते हैं हीमेटोलॉजिस्ट, वो Bone marrow transplant के भी स्पेशलिस्ट रहते हैं। आइए जानते हैं थोड़े कॉमन ब्लड प्रॉब्लम्स के बारे में। सबसे कॉमन प्रॉब्लम जो हमारे देश में ऑलमोस्ट 50-60% लोगों को रहेगा वो है खून का कमी या अनीमिया। अनीमिया जैसे मैंने बोला मतलब खून का कमी, इसके लक्षण रहते हैं कमज़ोरी, थकावट, अ, कोई भी काम में इंटरेस्ट नहीं आना। प्रॉब्लम ये है कि लोगों को लगता है कि खून का कमी मतलब आयरन के टैबलेट्स लीजिए, मल्टीविटामिन के टैबलेट्स लीजिए, आप ठीक हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत सारे हीमोग्लोबिन कम के कारण और भी रहते हैं आयरन डेफिशिएंसी छोड़ के, जैसे कि थैलेसीमिया रहा, सिकल सेल एनीमिया रहा, haemolytic anaemias, myelodysplastic syndrome and blood cancers. हाँ, बराबर सुना आपने, ब्लड कैंसर्स का बहुत बार सबसे पहला लक्षण रहता है खून का कमी। इसीलिए अपने लेवल पे अनीमिया को ट्रीट मत कीजिए, इसके स्पेशलिस्ट को जाके बताइए।
जिस प्रकार खून की कमी से प्रॉब्लम्स होते हैं, वैसे खून बढ़ने के बाद भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। इसे हम पॉलीसाइथीमिया बोलते हैं। पॉलीसाइथीमिया की वजह से क्लॉटिंग के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, ब्रेन में स्ट्रोक आ सकता है, पेशेंट को हार्ट अटैक भी हो सकता है। इसीलिए ब्लड से संबंधित जो जो बीमारियां हैं उसके बारे में अपने को पूरा जानकारी चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं प्लेटलेट्स के बारे में। प्लेटलेट्स हमारे बॉडी के सबसे छोटे सेल्स हैं, बट जितने छोटे हैं उतने खतरनाक भी है। प्लेटलेट्स के कम होने से ब्लीडिंग हो सकता है। अगर मामूली अगर किसी को ब्लीडिंग है तो ये स्किन में ब्लीडिंग हो सकता है, मुंह से ब्लीडिंग हो सकता है, नाक से ब्लीडिंग हो सकता है। बट अगर प्लेटलेट्स बहुत कम हैं तो इसकी वजह से इंटरनल ब्लीडिंग होके पेशेंट की जान भी जा सकती है। तीसरा बात करते हैं थैलेसीमिया और सिकल सेल के बारे में। सेंट्रल इंडिया में सिकल सेल और थैलेसीमिया का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा मात्रा में है। हम बहुत बार देखते हैं कि घर पूरी फैमिली हमारे पास आती है, सिकल सेल पूरी फैमिली में सबको रहता है। तो ये क्यों है हमारे पास इतना कॉमन? इसका कारण हम आपको बताएंगे। हम सिकल सेल और थैलेसीमिया पे अलग वीडियोस करेंगे सब्सिक्वेंट हमारे वीडियोस में। One of the videos will be on this. But अभी इतना जानना हमारे लिए काफ़ी है कि इसका प्रमाण हमारे देश में बहुत ज़्यादा है। इसके लक्षण हैं खून का कमी, जॉन्डिस होना, बोन्स और जॉइंट्स में पेन होना, बार-बार खून लगना। और अच्छी बात ये है कि अगर ये बचपन में ही अगर इससे पीड़ित अगर पेशेंट्स का हम निदान कर पाएँ तो हम बहुत अच्छे से इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। उससे भी अच्छी बात यह है कि हम सिकल और थैलेसीमिया को प्रिवेंट भी कर सकते हैं। आखिर में बात करते हैं सबसे डेंजरस जो प्रॉब्लम है, जिसके बारे में हम बहुत सुनते हैं। इनफैक्ट मैं ये बोलती भी हूँ मजाक मजाक में कि अगर किसी को डराना है कोई मूवी में तो उसको बस आप बोल दो कि आपको ब्लड कैंसर है, पेशेंट की आधी जान वहीं पे चली जाती है। तो ब्लड कैंसर सच में है क्या इतना इतने डरावने? मैं मानती हूँ कि कुछ ब्लड कैंसर सच में बहुत ख़राब रहते हैं, स्पेशली अगर पेशेंट हमारे पास लास्ट स्टेज में पहुँचता है तो उसका प्रोग्नोसिस ख़राब रहता है, लेकिन बहुत सारे ब्लड कैंसर्स ट्रीटेबल हैं। सही समय पे इसका निदान आप अगर करते हैं और इसकी स्पेशलिस्ट को अगर दिखाते हैं तो ब्लड कैंसर्स आपका पूरी तरह से ठीक हो सकता है। इसी सब को ध्यान में रखते हुए है हमने हमारा ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है, जिसके थ्रू रेगुलर इंटरवल्स पे ब्लड संबंधित जो जो प्रॉब्लम्स हैं और जो जो नए ट्रीटमेंट ऑप्शंस हमारे पास आए हैं उसका इन्फॉर्मेशन आपके पास हम पहुंचा सकें। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए। Thank you very much.